नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बीसीसीआई के लिए इस दिन तक online रजिस्ट्रेशन का मौका। Bihar में कोरोना के लगातार बढ़ रहे हैं मामले। Bihar में पारा पहुंचा 45 डिग्री के पार। जमीन अधिग्रहण करने वाले हो जाए सावधान। सड़क दुर्घटना में मुआवजा देने के लिए पैसे जारी। अब चले बढ़ते हैं Bihar के शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BCECE के लिए इस दिन तक online रजिस्ट्रेशन का मौका। Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए अब 20 जून तक online रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। पहले अंतिम तारीख 6 जून थी। BCECE ने पूरे स्केड्यूल में बदलाव किया है। अब फीस जमा करने की अंतिम तारीख 21 जून होगी। वहीं online आवेदन में 24 जून से 26 जून तक सुधार कर सकते हैं। Admit card 12 जुलाई को जारी होगा। परीक्षा की संभावित तारीख 24 और 25 जुलाई है। Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए 12 तक रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। पहले अंतिम तारीख 7 जून थी, वहीं फीस जमा करने की अंतिम तारीख 13 जून थी। Bihar में कोरोना के लगातार बढ़ रहे हैं मामले। Bihar में कोरोना के मरीजों में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 20 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या अड़सठ पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो भागलपुर में एक, मधेपुरा में एक, मुजफ्फरपुर में दो, पटना में तेरह, सुपौल में दो, वैशाली में एक मामले की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर चौरानवे हजार सात सौ पैंतीस सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान पांच मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। Bihar में पारा पहुंचा 45 डिग्री के पार। Bihar में गर्मी का सितम लगातार बढ़ता ही जा रहा है। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार अभी लोगों को गर्मी से राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो इस समय राजधानी पटना समेत कई राज्यों में तापमान में गिरावट के बाद भी शनिवार को उमस भरी गर्मी से परेशानी देखने को मिली। पटना में भी तापमान में करीब चार डिग्री तक गिरावट देखने को मिली। इसके बाद भी उमस बरकरार रही। बीते दिन पटना का तापमान शुक्रवार के इकतालीस दशमलव सात डिग्री से घटकर अड़तीस डिग्री पर जरूर देखा गया, जबकि दक्षिण Bihar के जिलों में तापमान में वृद्धि होने से लोगों को परेशानी और ज्यादा हो रही है। उत्तर Bihar के कुछ जिलों में मध्यम बारिश से तापमान में कमी आई है। अररिया और कटिहार समेत कई जिलों में तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस से कम दर्ज किया गया। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार रविवार को भी सूबे का मौसम तल्ख रहेगा। उमस से लोगों को राहत मिलेगी। पीएम आवास योजना के तहत इस वजह से दो लाख लाभार्थियों का रुका 800 करोड़ का भुगतान। Bihar की नीतीश सरकार और केंद्र की मोदी सरकार आवास विहीन लोगों की लगातार मदद करने की कोशिश कर रही है। इसी कड़ी में पीएम आवास योजना के तहत अब Bihar में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लाभुकों का भुगतान अभी भी रुका हुआ है। केंद्र से राशि नहीं मिलने के कारण ही भुगतान ठप है। इसको लेकर ग्रामीण विकास विभाग केंद्र से जल्द राशि जारी करने का आग्रह कर चुका है ताकि भुगतान का काम शुरू किया जा सके। मिली जानकारी के अनुसार दो लाख लाभुकों का आठ सौ करोड़ का भुगतान लंबित है। हालांकि विभागीय पदाधिकारी ये भी बताते हैं कि आवास निर्माण का कार्य जारी है। दो तीन दिनों में राशि आने की उम्मीद है। राशि भुगतान की सारी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है।
सड़क दुर्घटना में मुआवजा देने के लिए पैसे जारी। सड़क दुर्घटना में होने वाली मौत या गंभीर रूप से घायलों को अनुग्रह अनुदान देने के लिए जिलों को राशि जारी कर दी गई है। विभाग ने 10 जिलों को पांच करोड़ अस्सी लाख का आवंटन किया है। परिवहन विभाग ने सड़क दुर्घटना में होने वाली मौत या गंभीर रूप से घायलों को अनुग्रह अनुदान देने का निर्णय लिया है। राशि जिलाधिकारी सह जिला सड़क सुरक्षा समिति के अध्यक्ष के माध्यम से खर्च की जाएगी। गौरतलब है कि बिहार वाहन दुर्घटना सहायता योजना के तहत सड़क दुर्घटना में जान गंवाने वाले व्यक्ति के परिजनों को पांच लाख या गंभीर रूप से घायलों को पचास हजार देने का प्रावधान है। सीतामढ़ी को पंचानवे लाख, पूर्वी चंपारण को साठ लाख, शिवहर को पच्चीस लाख, जमुई को पैंतीस लाख, रोहतास को पैंतालीस लाख, पश्चिम चंपारण को बीस लाख, अररिया को पंद्रह लाख, भोजपुर को एक करोड़ पांच लाख, जहानाबाद को पचास लाख और कैमूर को एक करोड़ तीस लाख दिए गए हैं। जमीन अधिग्रहण के फेर में फंसी है बारह जिलों की सड़क परियोजनाएं। जमीन अधिग्रहण के चक्कर में राज्य की दस अहम सड़क परियोजनाएं फंसी हुई है। कागजों में तो इन परियोजनाओं को मंजूरी मिल चुकी है, लेकिन जमीन अधिग्रहण नहीं होने से काम शुरू नहीं हो सका है, जिसके तहत ही बारह जिलों से जुड़ी इन परियोजनाओं के शुरू नहीं होने से राज्य के लोगों को इनका लाभ मिलने में देरी होगी। अधिकारियों के अनुसार एनएच पाँच सौ सत्ताईस ई में रोसड़ा से दरभंगा के बीच दो लेन पेव्ड सोलर सोल्डर के साथ ही सड़क निर्माण होना है। उनचालीस दशमलव पांच किलोमीटर लंबी इस सड़क के लिए एक सौ बीस हेक्टेयर जमीन अधिग्रहण का मामला फंसा है। बिहार बंगाल की सीमा से अहमदाबाद मनिहारी तक सड़क का जीर्णोद्धार का काम 110 हेक्टेयर जमीन अधिग्रहण के अभाव में लंबित है। एनएच एक सौ बाईस बी में बेगूसराय, वैशाली और समस्तीपुर में बहत्तर किलोमीटर सड़क और निर्माण कार्य मात्र 9 हेक्टेयर जमीन अधिग्रहण के कारण बाधित है। Patna high court में दो जजों ने लिया शपथ। आज Patna high court में वकील कोटे से नियुक्त दो जजों का शपथ ग्रहण हुआ है। चीफ जस्टिस संजय करोल, खातिम रजा और डॉक्टर अंशुमान को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई गई। ये समारोह सुबह साढ़े दस बजे आयोजित किया गया। शनिवार को बिहार न्यायिक सेवा के सात अधिकारियों ने Patna high court के जज के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ग्रहण की थी, जिसके तहत ही शनिवार को शताब्दी भवन के लॉबी में दोपहर एक बजे आयोजित शपथ ग्रहण समारोह में बिहार न्यायिक सेवा कोटा से justice Shailendra Singh, justice Arun Kumar Jha, justice Jitendra Kumar, justice Alok Kumar Pandey, justice Sunil Dutt Mishra, justice Chandra Prakash Singh और जस्टिस चंद्रशेखर झा ने Patna high court के जज के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ली थी। पद्मश्री किसान चाची के जीवनी पर निर्मित धारावाहिक कस्तूरी इस दिन होगी प्रसारित। बिहार के मुजफ्फरपुर के सरैया की रहने वाली राजकुमारी देवी, जिनको लोग आज किसान चाची के नाम से जानते हैं, उनके जीवन से प्रेरित धारावाहिक कस्तूरी का प्रसारण 6 जून यानी कि सोमवार से शनिवार रात साढ़े आठ बजे सिर्फ आजाद और एमएक्स प्लेयर पर होने वाला है। मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि उनका सपना टीचर बनने का था, लेकिन साल उन्नीस सौ नब्बे में उन्होंने घर की हालत सुधारने के लिए पति के साथ मिलकर खेती की शुरुआत की। फिर जैविक तरीके से खेती कर उत्पादन को कई गुना बढ़ा दिया, जिसकी वजह से वो आसपास के किसानों के बीच मशहूर हो गई। आज बिहार के सीएम से लेकर देश के पीएम और राष्ट्रपति तक किसान चाची की तारीफ करते हैं। दो हज़ार उन्नीस में किसान चाची को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। जमीन अधिग्रहण करने वाले हो जाए सावधान। केंद्रीय मंत्री Mansukh Madviya के कार्यक्रम समाप्ति के बाद बिहार सरकार के मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कई महत्वपूर्ण जानकारी साझा की। उन्होंने बताया कि सीपेट हाजीपुर के अलावा बिहटा और भागलपुर में खोला जाएगा, जिसके लिए जमीन का काम कर लिया गया है। इस दौरान ही शाहनवाज हुसैन ने कहा कि Mansukh Madviya साहब आए और यहाँ पर बड़ा विजन देकर गए हैं। सीपेट के बच्चे जो हाजीपुर में पढ़ते हैं अब बिहटा और भागलपुर में भी पढ़ेंगे, क्योंकि सीपेट का प्लेसमेंट हंड्रेड परसेंट है, जिससे रोजगार को बढ़ावा मिलता है। Bihar के विकास में पूरी इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री लगी हुई है और जो हमारे मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के बच्चे हैं वो भी उद्यमी को यहाँ से सीपेट में ट्रेनिंग होती है तो बड़ा काम है। मनसुख भाई मंडाविया साहब आए और Bihar के लिए इतना प्रेम दिखाया, जिससे पता चलता है कि नरेंद्र मोदी जी के दिल में Bihar बसता है। पटना विश्वविद्यालय में नामांकन के लिए बढ़ी आवेदन तारीख। पटना विश्वविद्यालय में अब स्नातक में नामांकन के लिए आवेदन की तारीख बढ़ गई है और ये 25 जून तक हो गई है। इतना ही नहीं बल्कि प्रवेश परीक्षा की तारीख बढ़ाई जा चुकी है। पहले 4 जून online आवेदन की अंतिम तारीख तय की गई थी और प्रवेश परीक्षा की तारीख 18 जून निर्धारित की गई थी। अब नियमित कोर्स के लिए एंट्रेंस टेस्ट 9 जुलाई को, व्यावसायिक कोर्स और सेल्फ फाइनेंस कोर्स के लिए एंट्रेंस टेस्ट बारह जुलाई को आयोजित किया जाएगा। शनिवार को यह निर्णय पटना विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर गिरीश कुमार चौधरी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में लिया गया है। हापुड़ की फैक्ट्री में मजदूरों की जान जाने पर सीएम नीतीश ने जताई संवेदना। हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उत्तर प्रदेश के हापुड़ जिला के एक फैक्ट्री में हुए विस्फोट की घटना में मजदूरों की जान जाने पर मर्माहत है। उन्होंने इस घटना को काफी दुखद बताया है। मुख्यमंत्री ने इस घटना में जान गंवाने वाले मजदूरों के शोक संतप्त परिवार को दुख की इस घड़ी में धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने से ईश्वर की प्रार्थना की है। मुख्यमंत्री ने इस घटना में Bihar के घायल मजदूरों के समुचित इलाज की व्यवस्था करने हेतु अधिकारियों को निर्देशित किया। साथ ही घायल लोगों के शीघ्र स्वस्थ होने की भी कामना की है। मुख्यमंत्री ने दिल्ली में Bihar के स्थानिक आयुक्त को स्थिति का जायजा लेने और घायलों के समुचित इलाज के साथ साथ हर संभव सहायता उपलब्ध कराने हेतु निर्देश भी दिया है। राजद की तरफ से नीतीश सरकार के काम पर जारी हुआ रिपोर्ट कार्ड। राजद की तरफ से आज Bihar सरकार के कामकाज को लेकर जारी होने वाले रिपोर्ट कार्ड पर सुबह से ही चर्चा हो रही थी, जो कि अब जारी हो गया है। इसमें सीएम नीतीश कुमार ने अपनी प्रतिक्रिया भी जाहिर की है। संपूर्ण क्रांति दिवस के अवसर पर जेपी की प्रतिमा पर माल्यार्पण करने पहुंचे नीतीश कुमार राजद के द्वारा जारी होने वाले रिपोर्ट कार्ड को लेकर चिंतामुक्त दिखे। उन्होंने इस पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करते हुए बताया कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, हर किसी को यह हक होता है कि सरकार के काम का आकलन करे, ये चिंता की बात नहीं है। वहीं सीएम ने इस दौरान बीती रात यूपी के हापुड़ में इलेक्ट्रिक उपकरण बनाने वाली फैक्ट्री में लगी आग में Bihar के मजदूरों के जान गंवाने पर भी दुख जाहिर किया। संपूर्ण क्रांति की विचारधारा को राजद ने तोड़ने का किया काम। संपूर्ण क्रांति दिवस को लेकर अब प्रदेश भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने राजद पर जमकर निशाना साधा है। संपूर्ण क्रांति दिवस पर राजद द्वारा आयोजन किए जाने वाले और जेपी के साथ तेजस्वी की तस्वीर वाली पोस्टर जारी करने को लेकर सवाल खड़े किए। शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि जेपी की सोच थी कि समाज से अधिक से अधिक गरीब दबे कुचले लोगों की सत्ता में भागीदारी हो। इसी सोच और सपने को पूरा करने आज एक चाय बेचने वाला सत्ता के शिखर पर पहुंचा है। राजद ने जेपी के सपनों को तोड़ने का काम किया। ऐसे लोगों द्वारा जेपी और संपूर्ण क्रांति की बात करना दुर्भाग्यपूर्ण है। केंद्रीय मंत्री Mansukh Madviya पहुंचे हाजीपुर। Bihar दौरे पर आए केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री Mansukh Madviya आज हाजीपुर पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि किसी देश के उत्तरोत्तर विकास के लिए इंडस्ट्री फ्रेंडली होना बहुत जरूरी है। इंडस्ट्रीज आगे बढ़ेंगी तो रोजगार मिलने की संभावना बढ़ेगी, रोजगार मिलेगा तो देश में आत्मनिर्भरता बढ़ेगी, देश आत्मनिर्भर बनने के मार्ग में तेजी से आगे बढ़ेगा। औद्योगिक क्षेत्र युवाओं को रोजगार से जोड़कर आत्मनिर्भर बनाने का सशक्त माध्यम है। सरकार नाइपर, सीपेट सहित अन्य इंडस्ट्रीज के विकास पर विशेष जोर दे रही है। फार्मा सेक्टर के विकास में सरकार की तरफ से बेहतर प्रयास किए जा रहे हैं। नाइपर में अध्ययन और शोध कर रहे छात्रों और शोधार्थियों में इंडस्ट्री के प्रत्यक्ष नॉलेज के विकास के लिए पाठ्यक्रम के अंतिम वर्ष कंप्लीट ड्यूरिंग एजुकेशन सिस्टम शीघ्र शुरू की जाएगी। इस पाठ्यक्रम में ये जुड़ेगा।
कपिल देव ने अर्जुन तेंदुलकर को दी सबसे बड़ी सलाह। अर्जुन तेंदुलकर को मुंबई इंडियंस के लिए आईपीएल 2022 में एक भी मैच खेलने को नहीं मिला। इससे कई प्रशंसक निराश हो गए क्योंकि मुंबई अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही थी। यहां तक कि पिछले सीजन में भी वो बेंच पर थे। आईपीएल मेगा ऑक्शन में मुंबई ने उन्हें तीस लाख में खरीदा था। ऋतिक शौकीन से लेकर कुमार कार्तिकेय तक को मौका मिल गया, लेकिन अर्जुन अपनी बारी का इंतजार करते रह गए। हालांकि पूर्व भारतीय कप्तान कपिल देव ने कहा कि वो हमेशा अतिरिक्त दबाव इसलिए महसूस करेंगे क्योंकि उनका सरनेम तेंदुलकर है। कपिल को लगता है कि अर्जुन की तुलना उनके पिता से नहीं की जानी चाहिए और उनकी उम्र को देखते हुए उसे एक युवा की तरह खेलने की अनुमति दी जानी चाहिए। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है बबीता कुमारी, गौतम कुमार, अनवर करीम, ऋषु कुमार रॉयल, विजय घायल, सत्येंद्र कुमार, नुन्नू कुमार, मनीष मोहरा, ऑफिशियल विकास कुमार, राजीव कुमार, नीरज कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार Bihar की नीतीश सरकार Bihar में विकास कार्यों को करने में सफल हो पाई है या नहीं, अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना।